Hello friends, welcome to EduCubes. हम हमारे पिछले वीडियो में टी स्टॉल के Gross Margin के बारे में बात कर रहे थे। आज उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और operating margin को टी स्टॉल के हेल्प से समझते हैं। अगर आपको Gross Margin के बारे में जानना हो तो हमारे पहले के वीडियो ज़रूर देखना, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने पिछले वीडियो में देखा कि एक दिन में टी स्टॉल 1500 कप चाय बेच रहा है, लेकिन अभी कुछ रीजन्स की वजह से उसका सेल बहुत ज़्यादा कम होता जा रहा है। जब वो 1500 कप बेच रहा था तब उसका रेवेन्यू था 25,000, मतलब 25,000, और profit था 13,000 रुपये। लेकिन एक टी स्टॉल चलाने के लिए ओनर को बहुत सारे खर्चे पड़ते हैं, जैसे कि गैस का खर्च, एम्प्लॉय काम करते हैं उनकी सैलरी, जहाँ पे वो स्टॉल चला रहा है उसका रेंट, और ऐसे बहुत सारे खर्च करने पड़ते हैं। इन खर्चों को कहा जाता है ऑपरेटिंग एक्सपेंस। सो हमारी इस टी स्टॉल का ऑपरेटिंग एक्सपेंस है साढ़े सात हज़ार रुपये। तो अगर हमने operating profit निकालना है तो हमें operating profit के लिए एक फॉर्मूला है, वो है रेवेन्यू माइनस ऑपरेटिंग एक्सपेंस। मतलब जो हमारा रेवेन्यू आता है उससे ऑपरेटिंग एक्सपेंस को निकाल देते हैं। तो हमारा यहाँ पे रेवेन्यू था पच्चीस हज़ार रुपये और ऑपरेटिंग एक्सपेंस था साढ़े सात हज़ार रुपये, मतलब हमें पच्चीस हज़ार से साढ़े सात हज़ार रुपये निकालने होंगे, तब हमें operating profit मिलेगा सत्रह हज़ार पाँच सौ, मतलब सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये। अभी हम बात करते हैं operating margin के बारे में। तो operating margin के लिए एक फॉर्मूला है, वो है कि operating revenue divide by total revenue into hundred. यहाँ पे हमारा operating profit था सत्रह हज़ार पाँच सौ और टोटल रेवेन्यू था पच्चीस हज़ार रुपये। तो हम सत्रह हज़ार पाँच सौ को पच्चीस हज़ार डिवाइड करते हैं और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, तब हमें मिलता है सेवेंटी परसेंट। तो हमारा operating margin हुआ सेवेंटी। लेकिन आप दूसरे सिनारियो की बात करते हैं, यहाँ पे सेल्स बहुत ज़्यादा कम होते जा रहे हैं। डेली सेल्स सिर्फ ग्यारह सौ कप हो रहा था, पहले जहाँ से जहाँ पंद्रह सौ कप हो रहा था वहाँ अभी चार सौ कप कम हो चुके हैं और ग्यारह सौ कप ही बेच पा रहा है। इससे रेवेन्यू भी में भी फ़र्क पड़ा, रेवेन्यू हुआ अठारह हज़ार रुपये और gross profit हुआ सिर्फ आठ हज़ार छः सौ रुपये, और ऑपरेटिंग एक्सपेंस जितना था उतना ही रह गया, वो है साढ़े साढ़े सात हज़ार रुपये। तो अभी operating profit की जब बात करते हैं तो हमें operating profit मिलता है दस हज़ार पाँच सौ रुपये। और अभी जब operating margin के लिए हमने सेम फार्मूला अप्लाई किया तो यहाँ पे हमारा operating profit था दस हज़ार पाँच सौ रुपये और टोटल रेवेन्यू था अठारह हज़ार रुपये। तो हमें दस हज़ार पाँच सौ को अठारह अठारह हज़ार से डिवाइड किया और इंटू हंड्रेड किया, उसके बाद हमें मिला fifty eight point thirty three. तो हमारा operating margin हुआ fifty eight point thirty three. अभी हम दोनों मंथ्स के डेटा को एनालाइज करते हैं तो देखते हैं कि हमारा जो operating margin था वो कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है। तो ये देखिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि profit कम हो रहा है और ऑपरेटिंग एक्सपेंस तो सेम ही है, जिससे operating margin भी कम होता जा रहा है।
और ये सब हमारे टी स्टॉल के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि ऑपरेशन मार्जिन हाई होने, होना किसी भी business के लिए अच्छा होता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताना। अगर आप चैनल में नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों को भी शेयर करने के लिए। तब तक गुड बाय, टेक केयर।